तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता? तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता? हिम्मत वालों का इरादा अधूरा नहीं होता। जिस इंसान के होते हैं कर्म अच्छे, उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता। Hi friends, have a nice day. I am Rakesh Singh and you are watching my study channel CharismaStudyZone. Friends, इस वीडियो में हम पुनः भूगोल के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने 80 क्वेश्चन तक रिवीजन का काम किया था, पुनः इसमें 81 से आगे का प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। फ्रेंड्स, सिर्फ कॉन्सेप्ट व थियरी किसी विषय की पकड़ के लिए ज़रूरी नहीं होता है, बल्कि ज़रूरी है कि हम उस विषय का अच्छा अभ्यास करें। तो आइए शुरू करते हैं इन प्रश्नों का पुनः रिवीजन। क्वेश्चन नंबर 81 है, देश के अंदर राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई लिखित में से किस राज्य में है? देश के अंदर राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई, तो देश के अंदर सर्व राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 82 है, राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के दृष्टिकोण से अवरोही क्रम में राज्यों का कौन सा युग्म सही है? राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के दृष्टिकोण से अवरोही क्रम में आपको बताना है, यानी घटते हुए क्रम में, यानी सबसे ज़्यादा लंबाई पुनः सबसे कम लंबाई। तो राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के दृष्टिकोण से जो अवरोही क्रम में फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर उसमें भी करेक्ट है। पहले उत्तर प्रदेश, पुनः मध्य प्रदेश, पुनः तमिलनाडु और अंत में राजस्थान। तो उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई सबसे ज़्यादा है, जबकि राजस्थान में क्रमशः कम है। क्वेश्चन नंबर 83, प्रति हजार व्यक्तियों पर राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई में प्रथम स्थान लिखित में से किस राज्य का है? आपको बताना है प्रति हजार व्यक्तियों पर राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई में पहला स्थान। तो अगर यह देखा जाए प्रति हजार व्यक्तियों पर राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई, तो इसमें अरुणाचल प्रदेश का स्थान प्रथम आता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 84 है, लिखित में से किस स्थान पर देश का पहला बायोडीजल संयंत्र शुरू किया गया है? आपको बताना है फ्रेंड्स, देश का पहला बायोडीजल संयंत्र कहाँ शुरू किया गया है? तो देश का पहला जो बायोडीजल संयंत्र है वो काकीनाडा में शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 85 है, पवन ऊर्जा के क्षेत्र में भारत विश्व में कौन से स्थान पर है? तो फ्रेंड्स, पवन ऊर्जा के क्षेत्र में, पवन ऊर्जा के क्षेत्र में भारत विश्व में पाँचवें स्थान पर है, जबकि एशिया में यह दूसरे स्थान पर है पवन ऊर्जा के क्षेत्र में। 86 क्वेश्चन नंबर 86 है कि एशिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा केंद्र निम्नलिखित में से किस जगह पर स्थापित किया गया है? एशिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा केंद्र फ्रेंड्स मांडवी कच्छ गुजरात में स्थापित किया गया है। एशिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा जो केंद्र है फ्रेंड्स वह मांडवी कच्छ जो गुजरात में पड़ता है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 87 है, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार निम्नलिखित में से किस प्रकार का है? भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार निम्नलिखित में से किस प्रकार का है? तो सर्वाधिक कोयला भंडार जो अपने यहाँ है वह बिटुमिनस प्रकार का है, यानी बिटुमिनस प्रकार का कोयला भंडार भारत में सबसे ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर 88, भारत में सबसे बड़ा कोयला उत्पादक राज्य निम्नलिखित में से कौन सा है? आपको बताना है फ्रेंड्स कि भारत में सबसे बड़ा कोयला उत्पादक राज्य, तो कोयले के उत्पादन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो फ्रेंड्स छत्तीसगढ़ का स्थान प्रथम है भारत में। क्वेश्चन नंबर 89 है, भारत में सबसे बड़ा कोयला भंडार किस राज्य में अवस्थित है? भारत में सबसे बड़ा जो कोयला भंडार है फ्रेंड्स वह झारखंड में है, यानी कोयले के भंडार के दृष्टिकोण से झारखंड राज्य पहले स्थान पर है, जबकि कोयले के उत्पादन दृष्टिकोण से देखा जाए तो छत्तीसगढ़ का स्थान प्रथम है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 90, पेट्रो रसायन उद्योग के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन पदार्थों का निर्माण किया जाता है? पेट्रो रसायन उद्योग के अंतर्गत आपको बताना है इसके अंतर्गत कैसे और किस तरह के पदार्थ आते हैं। तो पेट्रो रसायन उद्योग में कृत्रिम रेशा भी आता है, कृत्रिम रबर भी आता है और कीटनाशक भी आते हैं। तो friends option number D correct है।
क्वेश्चन नंबर 91 है, निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है? पृथ्वी की जुड़वा बहन आपको बताना है, पृथ्वी की जुड़वा बहन किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर इसमें बी करेक्ट होगा, शुक्र ग्रह को, यानी शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 92 है, निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ। तो फ्रेंड्स जो भू भूमध्य सागर का जो प्रकाश स्तंभ है वह स्ट्राम्बोली को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 93 है, हिमानी के निक्षेप से निम्नलिखित में से किस प्रकार की आकृति का निर्माण होता है? हिमानी के निक्षेप से आपको बताना है कि हिमानी के निक्षेप से किस प्रकार की आकृति का निर्माण होता है। तो फ्रेंड्स हिमानी के निक्षेप से ड्रमलिन, एस्कर और केम, यह तीनों तरह की आकृतियाँ बनती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है फ्रेंड्स यहाँ पर, यानी ड्रमलिन का भी निर्माण होता है, एस्कर का भी होता है और केम का भी होता है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 94 है, क्वेश्चन नंबर 94, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब, भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब क्षेत्र में अधिक तापमान के कारण वायु हल्की होकर ऊपर उठती है। परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में वायु का क्षैतिज संचरण नहीं होता है। इस क्षेत्र को क्या कहते हैं? फ्रेंड्स आपको बताना है कि भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब क्षेत्र में अधिक तापमान के कारण वायु हल्की होकर ऊपर उठती है। परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में वायु का क्षैतिज संचरण नहीं होता है। ऐसे क्षेत्र को फ्रेंड्स क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स ऐसा क्षेत्र डोलड्रम कहा जाता है, डोलड्रम। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 95 दिया गया है, प्रधान मध्याह्न रेखा से 90 डिग्री पूर्व या पश्चिम जाने पर कितना समय लगता है? प्रधान मध्याह्न रेखा से 90 डिग्री पूर्व या पश्चिम जाने पर कितना समय लगता है फ्रेंड? तो यह छः घंटे का समय लगता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। छः घंटे का समय लगता है जब प्रधान मध्याह्न रेखा से हम 90 डिग्री पूर्व या पश्चिम जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर 96 दिया गया है, सर्वाधिक टाइम जोन, सर्वाधिक टाइम जोन, सर्वाधिक टाइम जोन का निर्धारण किस देश ने किया है? तो सर्वाधिक टाइम जोन का निर्धारण फ्रेंड्स रूस ने किया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 97 दिया गया है, बिग बैंग सिद्धांत का संबंध लिखित में से किससे है? बिग बैंग सिद्धांत जो कि बहुत ही फेमस यह थियरी है, बिग बैंग सिद्धांत थियरी, और आप सबको पता होना चाहिए कि बिग बैंग सिद्धांत थियरी का संबंध यह ब्रह्मांड की उत्पत्ति से होता है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 98 दिया गया है, क्वेसर से संबंधित, क्वेसर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्वेसर के बारे में आपको बताना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर क्वेसर के बारे में आपको बताना है। ऑप्शन दिए गए हैं, ये एक आकाशीय पिंड है, यह एक आकाशीय पिंड है, यह आकार में आकाश गंगा से छोटा है, यह आकाश गंगा से अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं, तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं क्वाइसर के संबंध में। पहला ऑप्शन जो दिया गया है यह एक आकाशीय पिंड है, तो यह करेक्ट है। यह आकार में आकाशगंगा से छोटा है, यह भी करेक्ट है फ्रेंड्स। यह आकाशगंगा से अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करता है फ्रेंड्स, यह भी ऑप्शन करेक्ट है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए वन टू और थ्री दोनों ही करेक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ जो नीचे कूट दिए गए हैं इस कूट से, यहाँ पर इस कूट से ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, वन टू और थ्री। क्वेश्चन नंबर 99, द्रव्यमान के अनुसार सबसे भारी ग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? द्रव्यमान के अनुसार सबसे भारी ग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? तो फ्रेंड्स द्रव्यमान के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यहाँ पर जो बृहस्पति जो ग्रह है वह सबसे भारी है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, स्थल मंडल की गहराई कितनी किलोमीटर आंकी गई है? स्थल मंडल की गहराई आपको बताना है, स्थल मंडल की गहराई कितनी किलोमीटर आंकी गई है? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, hundred kilometre, hundred kilometre. Question number एक सौ एक, स्थल मंडल के विषय में निम्नलिखित में से कौन से सत्य हैं? स्थल मंडल के विषय में आपको बताना है फ्रेंड्स, यह कौन से विकल्प सत्य हैं?
तो यहाँ ऑप्शन देखते हैं, इसकी गहराई सौ किलोमीटर है, इसमें ग्रेनाइट की मात्रा अधिक है, इसमें सिलिका और एल्यूमिनियम मुख्य रूप से पाए जाते हैं, इसका घनत्व 5.5 होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो दिया गया है स्थल मंडल के विषय में, तो यहाँ पर ऑप्शन से इसकी गहराई 100 किलोमीटर है, यह करेक्ट है। इसमें ग्रेनाइट की मात्रा अधिक है, यह भी करेक्ट है फ्रेंड्स। इसमें सिलिका और एल्यूमिनियम मुख्य रूप से पाए जाते हैं फ्रेंड्स, यह भी करेक्ट है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन टू थ्री यह तीनों ही सही है। तो फ्रेंड्स यहाँ कूट से हम देख लेते हैं, जो कूट दिया गया है इसमें, इस कूट से ऑप्शन नंबर सी होगा, one two three. Question number एक सौ दो दिया गया है, जनसंख्या आकार के दृष्टिकोण से भारत में प्रथम स्थान किस जनजाति का है? जनसंख्या आकार के दृष्टिकोण से भारत में प्रथम स्थान किस जनजाति का है फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, यह गोंड जाति। तो गोंड जाति जो है जनसंख्या आकार की दृष्टि से भारत में प्रथम स्थान पर है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, भारतीय जनजाति गोंड का अधिवास क्षेत्र, गोंड का अधिवास क्षेत्र आपको बताना है लिखित में से किस प्रदेश में है? तो गोंड का अधिवास क्षेत्र फ्रेंड्स यह छत्तीसगढ़ में भी है, झारखंड में भी है और उड़ीसा में भी है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 104 दिया गया है, विभिन्न आयु वर्गों में जनसंख्या के विभाजन को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? विभिन्न आयु वर्गों में जनसंख्या के विभाजन को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, इसे कहते हैं आयु संरचना। विभिन्न आयु वर्गों में जनसंख्या जनसंख्या के विभाजन को फ्रेंड्स आयु संरचना कहते हैं। यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 105 दिया गया है, मध्य रेलवे का मुख्यालय, मध्य रेलवे का आपको मुख्यालय बताना है, मध्य रेलवे का मुख्यालय। तो मध्य रेलवे का मुख्यालय जो कि मुंबई बीटी है, Mumbai BT, option number B correct होगा। रेलवे के विकास के लिए देश के अंदर चार महासेतु का निर्माण कार्य जारी है, इसमें सर्वाधिक महासेतु किस राज्य में बनाए जा रहे हैं? तो फ्रेंड्स जो रेलवे है, रेलवे ने विकास करने के लिए देश के अंदर चार महासेतु का निर्माण जो है कि कार्य किया है और सबसे जो ज़्यादा महासेतु का निर्माण हो रहा है वह है बिहार स्टेट, यानी बिहार स्टेट में सबसे ज़्यादा महासेतु का निर्माण किया जा रहा है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 107 है, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस जगह स्थित है? वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा फ्रेंड्स आपको बताना है, जो कि पोर्ट ब्लेयर में है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 108 दिया गया है, बाढ़ आने के प्रमुख कारणों में लिखित में से कौन से कारण हैं? तो बाढ़ आने का आपको कारण बताना है फ्रेंड्स। बाढ़ आने का जो प्रमुख कारण है वह कौन से कारण हो सकते हैं? तो फ्रेंड्स अतिवृष्टि यानी अत्यधिक बारिश, यह भी ऑप्शन होता है। हिमखंडों का पिघलना, इससे भी बाढ़ आ सकती है। ऊंचे ज्वार की वजह से भी बाढ़ आती है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा फ्रेंड्स। अतिवृष्टि, हिमखंडों का पिघलना और ऊंचे ज्वार, इन तीनों की वजह से बाढ़ आती है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 109 दिया गया है कि पृथ्वी के सबसे बाहरी भाग भूपर्पटी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? पृथ्वी के सबसे बाहरी भाग भूपर्पटी यानी भूपर्पटी जो पृथ्वी का सबसे बाहरी हिस्सा है, इसके संबंध में आपको बताना है फ्रेंड्स। तो यहाँ ऑप्शन देखते हैं, यह पृथ्वी का भंगुर हिस्सा है। भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों और महासागरों से अलग है। महासागरों में इसकी औसत मोटाई 50 किलोमीटर है। महाद्वीपीय भूपर्पटी भारी चट्टानों से बनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भूपर्पटी के विषय में आपको बताना है, भूपर्पटी के विषय में। तो यह पृथ्वी का भंगुर हिस्सा है यानी टूट जाने वाला हिस्सा है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों और महासागरों से महासागरों से अलग है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। महासागरों में इसकी औसत मोटाई 50 किलोमीटर है। यह ऑप्शन फ्रेंड्स गलत है। और महाद्वीपीय भूपर्पटी महाद्वीपीय भूपर्पटी भारी चट्टानों से बनी है, तो यह ऑप्शन करेक्ट है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन जो कि बन रहे हैं, यह पृथ्वी का भंगुर हिस्सा है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। और भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों और महासागरों से अलग है, यह भी करेक्ट है। यानी वन टू और फोर यह ऑप्शन करेक्ट हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ कूट से कूट से हम इसको चूज करेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, वन टू और फोर।
क्वेश्चन नंबर 110 दिया गया है फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 110, महासागरों में भूपर्पटी की औसत मोटाई कितनी है? आपको बताना है। महासागरों में, यहाँ याद रखने वाली बात है कि महासागरों में पूछ रहा है, महासागरों में भूपर्पटी की औसत मोटाई, तो फ्रेंड्स यहाँ औसत मोटाई पाँच किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 111 दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 111, महासागरों की भूपर्पटी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? महासागरों की भूपर्पटी के संबंध में लिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है, महासागरों की भूपर्पटी बेसाल्ट चट्टानों से बनी है। ऑप्शन बी है, महासागरीय भूपर्पटी का घनत्व दो दशमलव सात ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है। ऑप्शन नंबर थ्री है, महासागरीय भूपर्पटी की औसत मोटाई पाँच किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर फोर है, महाद्वीपों की तुलना में महासागरों की भूपर्पटी की मोटाई कम है। तो यहाँ आपको बताना है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर लगभग सारे ऑप्शन करेक्ट हैं महासागरीय भूपर्पटी के संबंध में। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर ये जो दिया गया है नंबर वन, महासागरों की भूपर्पटी बेसाल्ट चट्टानों से बनी है, यह बिल्कुल करेक्ट है। महासागरीय भूपर्पटी का घनत्व दो दशमलव सात ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर है, यह भी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर जो थ्री दिया गया है, ऑप्शन नंबर थ्री, महासागरीय भूपर्पटी की औसत मोटाई पाँच किलोमीटर है, यह करेक्ट है। महाद्वीपों की तुलना में महासागरों की भूपर्पटी की मोटाई कम है, यह भी करेक्ट है। तो यहाँ सारे ऑप्शन करेक्ट हो रहे हैं, तो हम कूट से देख लेते हैं। कूट में फ्रेंड्स, कूट में जो कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वन टू थ्री और फोर, ये सही है। क्वेश्चन नंबर 112 दिया गया है, अफ्रीका महादेश के संबंध में आपको बताना है। अफ्रीका महादेश के संबंध में निम्नलिखित कथनों की सत्यता का परीक्षण करें। अफ्रीका महाद्वीप के संबंध में बताना है आपको फ्रेंड्स। तो एशिया के बाद अफ्रीका का दूसरा बड़ा महाद्वीप है। एशिया के बाद फ्रेंड्स, या एशिया के बाद जो अफ्रीका है वह दूसरा बड़ा महाद्वीप है, बिल्कुल करेक्ट है। और एशिया के बाद तीसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप है फ्रेंड्स, तो यह भी करेक्ट है।
एशिया के बाद तीसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जो महाद्वीप है वह अफ्रीका है। अफ्रीका का सर्वोच्च जो शिखर है किलिमंजारो है। किलिमंजारो, ये फ्रेंड्स गलत है ऑप्शन। सभी महाद्वीपों में अफ्रीका सर्वाधिक गर्म है, तो फ्रेंड्स यह बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ one option number one correct हो रहा है, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो रहा है और ऑप्शन नंबर फोर, यानी वन टू और फोर। तो यहाँ हम कूट से देख लेते हैं। कूट से फ्रेंड्स, वहाँ कूट से जो यहाँ वन थ्री और फोर ये करेक्ट हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा महादेश ऐसा है जिससे होकर विषुवत रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा गुजरती है? फ्रेंड्स यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ये जान लेना चाहिए। कौन सा ऐसा महादेश है जिससे होकर विषुवत रेखा यानी विषुवत रेखा भी गुजरती है, कर्क रेखा भी गुजरती है और मकर रेखा भी गुजरती है? ऐसा कौन सा महाद्वीप या महादेश है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप है जिससे तीनों ही रेखाएं गुजरती हैं। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह दिया गया है, आसवान बांध के संबंध में आपको बताना है। आसवान बांध, यहाँ पर आसवान बांध के विषय में आपको बताना है। तो असवान बांध जो अफ्रीका के नील नदी पर बना हुआ है, अफ्रीका के नील नदी पर बना हुआ है फ्रेंड्स, यह बिल्कुल करेक्ट है असवान बांध। और यह बांध अफ्रीका का सबसे ऊंचा बांध है, अफ्रीका का सबसे ऊंचा बांध है असवान बांध, यह भी बिल्कुल करेक्ट है। यह विश्व का सबसे बड़ा बांध है, जी नहीं, यह ऑप्शन इनकरेक्ट है। और फोर है कि इस बांध से नील नदी के बहाव को नियंत्रित किया जाता है, नील नदी के बहाव को नियंत्रित किया जाता है, यह बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन वन टू और फोर बन रहे हैं। कूट से जो कूट नीचे दिए गए हैं, कूट से वन टू फोर यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह दिया गया है, कनाडियन शील्ड के विषय में आपको बताना है। कनाडियन शील्ड के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? तो कनाडियन शील्ड के विषय में आपको बताना है। यहाँ पर कनाडियन शील्ड जो दिया गया है, कनाडियन शील्ड, तो यहाँ पर यह जो कनाडियन जो शील्ड है, कनाडा के आधे से अधिक भूभाग पर विस्तृत है। इस शील्ड का निर्माण प्राचीन कठोर चट्टानों से हुआ है, बिल्कुल करेक्ट है। इस शील्ड पर ग्रेट बियर और ग्रेट लेक्स झील स्थित है। ग्रेट बियर और ग्रेट लेक्स झील कनाडियन शील्ड में ही है, तो यह तीनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं। फोर दिया गया है, कनाडियन शील्ड में बहुमूल्य खनिजों का अभाव है। बहुमूल्य खनिजों का अभाव है इसमें, यह ऑप्शन इनकरेक्ट है। तो फ्रेंड्स यहाँ कनाडियन शील्ड के विषय में जो कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है कि कनाडियन शील्ड कनाडा के आधे से अधिक भूभाग पर विस्तृत है, बिल्कुल करेक्ट है। और इस शील्ड का निर्माण प्राचीन कठोर चट्टानों से हुआ है, यह भी बिल्कुल करेक्ट है। नंबर थ्री है, इस शील्ड पर ग्रेट बियर और ग्रेट लेक्स झील स्थित है, यह भी बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पर वन टू थ्री यह करेक्ट बन रहे हैं। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा one two three. Question number एक सौ सोलह दिया गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह आपको बताना है, लिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। यहाँ आपको जो यहाँ यहाँ आपको जो शहर जो दिए गए हैं, शहर और आगे उसके खनिज रसायन दिए गए हैं और कुछ अन्य निर्माण दिए गए हैं, आपको मैच करना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो शेफील्ड जो लिखा हुआ है, शेफील्ड जो कि लौह इस्पात के लिए विख्यात है, शेफील्ड शेफील्ड लौह इस्पात के लिए विख्यात है। डेट्रॉइट जो कि अमेरिका में है, यह ऑटोमोबाइल के लिए विख्यात है फ्रेंड्स। बाकू जो दिया गया है, यह बाकू अजरबैजान में पड़ता है, तो यह है कलात्मक छपाई के लिए जो दिया हुआ फ्रेंड्स, यह इनकरेक्ट है। बीना जो दिया गया है मोटर निर्माण के लिए, यह इनकरेक्ट है। तो यहाँ दो ऑप्शन करेक्ट बन रहे हैं, शेफील्ड जो कि लौह इस्पात के लिए है और डेट्रॉइट ऑटोमोबाइल के लिए है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 117 दिया गया है, लिखित में से किस स्थल पर तेल शोधन कारखाना स्थित है? तेल शोधन कारखाना आपको बताना है, तेल शोधन कारखाना कहाँ पर है? मनाली, भटिंडा, बरौनी, अंडमान। तो तेल शोधन कारखाना जो कि मनाली में भी है, भटिंडा में भी है और बरौनी बिहार में भी है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स, मनाली, भटिंडा और बरौनी, अंडमान में नहीं है।
क्वेश्चन नंबर 118 दिया गया है, भारत के किस नदी घाटी परियोजना पर पोंग बांध अवस्थित है? आपको बताना है पोंग बांध कहाँ पर है। पोंग बांध भारत के किस नदी घाटी परियोजना पर पोंग बांध स्थित है? तो फ्रेंड्स यह पोंग बांध जो है ब्यास परियोजना पर है, ब्यास परियोजना पर। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 119 दिया गया है, लिखित राज्यों में से किसमें भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि है? आपको बताना है कि भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि, तो फ्रेंड्स यहाँ पर यह मध्य प्रदेश होगा, मध्य प्रदेश स्टेट में है। भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्र भूमि यह मध्य प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर 120 दिया गया है कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग, भारत का दूसरा आपको बताना है, दूसरा पहला नहीं दूसरा बताना है कि सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग कौन सा है। तो दूसरा कृषि आधारित जो उद्योग है वह चीनी उद्योग है। प्रथम नंबर पर वस्त्र उद्योग आता है फ्रेंड्स, दूसरे नंबर पर चीनी उद्योग है जो भारत का सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 121 दिया गया है, मेंटल की मोटाई कितनी होती है? मेंटल की मोटाई आपको बताना है। मेंटल की मोटाई करीब उनतीस सौ किलोमीटर होती है, उनतीस सौ किलोमीटर के लगभग। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 122 दिया गया है, जब मैग्मा की परत, जब मैग्मा की परत संग स्तर मैदान पर बिछ जाती है तो निर्माण होता है। जब मैग्मा की परत संग स्तर मैदान पर बिछ जाती है तो फ्रेंड किस तरह के मैदान का निर्माण होता है? तो निर्माण होता है तो शील का, यानी शील का निर्माण होता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस दिया गया है, पृथ्वी की सतह पर आकस्मिक परिवर्तन लाए जा सकते हैं। पृथ्वी की सतह पर आकस्मिक परिवर्तन पूछ रहा है फ्रेंड्स, आकस्मिक परिवर्तन किन से हो सकता है? अब भू संचलन के द्वारा, भू संचलन यानी धरती के खिसकने से भी जो है कि हो सकता है आकस्मिक परिवर्तन, ज्वालामुखी क्रिया के द्वारा भी हो सकती है आकस्मिक परिवर्तन, प्राकृतिक गतिविधियों के द्वारा भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 124 दिया गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका की कोलंबिया औष्णिक पठार उदाहरण है। यानी अमेरिका के कोलंबिया, अमेरिका का जो कोलंबिया है औष्णिक जो पठार है वह किसके उदाहरण है? तो फ्रेंड्स यहाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, विलुप्त ज्वालामुखियों के। यानी यहाँ पर अब ज्वालामुखी नहीं है कोलंबिया के पठार और स्नेक के पठार में, तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, विलुप्त ज्वालामुखियों के। और क्वेश्चन नंबर 125 दिया गया है, लिखित में से असत्य कथन है। आपको बताना है असत्य कथन है।
चूना पत्थर संगमरमर में रूपांतरित होता है। चूना पत्थर जो कि संगमरमर में रूपांतरित हो जाता है फ्रेंड्स, यहाँ चूना पत्थर संगमरमर में रूपांतरित होता है, यह ऑप्शन करेक्ट है। बालू का पत्थर, बालू का जो पत्थर होती है क्वार्टजाइट में रूपांतरित होती है, यह भी ऑप्शन करेक्ट है। ग्रेनाइट जो है वह निश में रूपांतरित हो जाती है, यह भी ऑप्शन करेक्ट है। यानी question number option number D हो जाएगा फ्रेंड्स, उपर्युक्त में से कोई असत्य नहीं है, यानी सभी ऑप्शन करेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स यह रहे इस वीडियो के 125 क्वेश्चन। फ्रेंड्स इसके पहले हमने दूसरे वीडियो में एक क्वेश्चन जो बताया था कि खट्टे फलों का निर्माण, खट्टे फलों का निर्माण किस तरह की जलवायु में होता है। तो फ्रेंड्स आप इसे पुनः सही कर लें कि खट्टे फलों का निर्माण भूमध्य सागरीय जलवायु में होता है। यह ऑप्शन आप करेक्ट कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा उसमें। यह वीडियो नंबर दूसरे में है, खट्टे फलों का निर्माण भूमध्य सागरीय जलवायु में होता है, तो वहाँ ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। तो इस तरह से जो है कि इस वीडियो के 125 क्वेश्चन जो है फ्रेंड्स समाप्त होते हैं। तो फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।